Hello my dear soul family, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सभी बिल्कुल तंदुरुस्त होंगे। आज की रीडिंग होगी थोड़ी सी हटके, क्योंकि आज की रीडिंग एक मोस्ट रिक्वेस्टेड वीडियो होगी जिसमें हम जानेंगे कि सपोज़, जैसे कि आप जानते हैं कि इस टाइम लॉकडाउन चल रहा है काफ़ी जगहों में, तो अगर आपके पार्टनर आपके साथ लॉकडाउन में होते तो फिर आप दोनों के बीच में क्या होता, क्या होती वो बातें, क्या क्या करते आप, कैसे टाइम स्पेंड करते, ये सारी चीज़ें आज हम इस वीडियो में देखेंगे। तो जैसे कि मैं कार्ड शफल करूं तो आपको एज़ यूजुअल करना ये है कि अपने पार्टनर का नाम लीजिए और अपने पार्टनर का नाम लेते लेते उनके साथ बिताई हुई अच्छी मेमोरीज़ पे फोकस कीजिए। तो आइए थैंक यू यूनिवर्स कह के शुरू करते हैं। डियर कार्ड्स, बताइए कि मेरे व्यूअर्स अगर लॉकडाउन में उनके पार्टनर के साथ होते तो क्या होता। पहला कार्ड है, ये देखिए, फोर ऑफ वॉन्ड्स। हमारे पास है फोर ऑफ कप्स, ये देखिए हमारे पास है नाइन ऑफ कप्स। बहुत ही ज़्यादा इमोशनल एनर्जी आ रही है। अगर आप दोनों साथ में रहते तो बहुत कुछ इमोशनल लेवल पे होने वाला था। ये देखिए हमारे पास है नाइन ऑफ सोर्ड्स, हमारे पास है five of wands and we have again cups. Wow, बहुत इमोशनल एनर्जी है। गाइस, आपकी रीडिंग जो है वो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। तो मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ कि for most of the people मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर जो है वो इमेजिन करते हैं कि ऐसे ही नहीं, कोई चोरी छुपे नहीं, कोई छुपते छुपाते नहीं। इनफैक्ट वो ये चाहते हैं कि अगर सपोज़ आप दोनों की शादी हो जाती, आप एक रिश्ते में होते, आप एक दोनों एक पवित्र बंधन में होते और तब एक साथ रह रहे होते, तो उनके लिए एक सेलिब्रेशन की तरह होता। मतलब कि वो हमेशा, उनको हमेशा ऐसा लगता है कि वो आपको अपनी पहली प्रायोरिटी की तरह देखते। डेफिनेटली आपके पर्सन ये सोचते हैं कि काश अभी हम दोनों की शादी हो गई होती, जैसे कि लॉकडाउन का टाइम चल रहा है और दोनों को अकेले में बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड करने का मौका मिल जाता। देखिए यहाँ पे क्लियरली मैं बता सकती हूँ कि आपके जो पार्टनर है इस समय बहुत ज़्यादा <clears throat> रिग्रेट फील कर रहे हैं। रिग्रेट इन द सेंस, जैसे कि पूरी दुनिया में आप जानते हैं कि अभी क्या चल रहा है, तो आपके पार्टनर ये सोचते हैं कि काश हम दोनों सेपरेट ना हुए होते, जितनी भी हमारी दूरियां थी या आपस में जितनी भी एक दूसरे को लेके शिकायत थी कि हम एक दूसरे को टाइम नहीं दे पाते, या जो भी वजह हो सकती है, हो सकता है कि आपका जॉब हो, स्कूल हो, कॉलेज हो या फैमिली की वजह से, दोनों में से किसी की भी फैमिली हो सकती है। तो आपके पार्टनर ये सोचते हैं ना कि काश अभी हमारी बात हो रही होती तो फिर हम दोनों ये टाइम यूटिलाइज़ कर सकते थे, अपने जो भी इश्यूज़ है वो रिज़ॉल्व कर सकते थे। क्यों गाइज़, अगर अभी तक आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक करके अपना मुझे वैल्यूएबल फीडबैक दे के ज़रूर जाएं। ये जितने भी कार्ड्स हैं मेरे crystals है, इसकी जो इन्फॉर्मेशन है वो मैंने आपके लिए डिस्क्रिप्शन में दे दी है, तो आप अपनी नॉलेज के लिए चेकआउट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपकी जो पर्सन है उनको अभी इंसोम्निया हुआ है, मतलब कि आज भी उनको आपकी याद आती है, सो नहीं पाते, सोते सोते उठ जाते हैं और इतना सोचते हैं आपके बारे में, इतना याद करते हैं कि रात को उठ उठ के भी आप आपके ख्याल जो है उनके दिमाग में आने लगते हैं। जैसे ही आपका ख्याल आता है तो उनको एकदम से आंखों से आंसू आ जाते हैं, वो प्यारे प्यारे बिताए हुए पल, वो सारा कुछ उनको याद आ जाता है। यहाँ पे बहुत सारे कप्स, बहुत सारे कप्स देख रही हूँ, मतलब ये रीडिंग जो है वो फुल है बिल्कुल इमोशनल एनर्जी से, कहीं से भी ऐसे नहीं लग रहा है कि कोई लस्ट की फीलिंग है, ऐसा नहीं है। इनफैक्ट ये रिश्ता मुझे इतना ज़्यादा प्योर लग रहा है। सपोज़ आप दोनों एक साथ Lockdown में होते तो उसकी बात ही अलग होती, ठीक है। ये देखिए three of cups, celebration, new beginning और एक आपकी लाइफ में एक टर्निंग पॉइंट होता। जितने भी आपके गिले शिकवे हैं वो इमेजिन करते हैं कि काश हम साथ में होते, हम एक साथ टाइम स्पेंड करते, टीवी देखते, मूवी वॉच करते, अपने सारे फेवरेट सॉन्ग हैं वो सुनते, या अकेले में आपके साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करना चाहते हैं वो। इनफैक्ट ये एक ऐसी चीज़ है जो मैं आपको बता रही हूँ, अभी भी वो इस वक्त जब आप वीडियो देख रहे हैं उस समय भी ये यही सोच रहे हैं आपके बारे में। जी हाँ, आपस में एक दूसरे में खोए हुए। और इनफैक्ट एक चीज़ मैं बता दूँ, ये जो आपके इंसान है ना, अगर आप दोनों साथ में होते, बाहर चाहे कितनी भी विपदा चल रही हो, आपके जो पर्सन है और आप हैं, आप दोनों को इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता। ऐसा मैं क्यों कह रही हूँ? ऐसा मैं इसलिए कह रही हूँ कि आप दोनों इतने ही आपस में खोए हुए होते कि आपको दुनिया की कोई परवाह नहीं होती। आपको ऐसा लगता कि जो इंसान मुझे हमेशा से चाहिए थे, जिनके साथ आप लाइफ स्पेंड करना चाहते थे, अब वो तो मेरे करीब है, वो तो मेरे साथ है, अब मुझे किसकी ज़रूरत है, ठीक है। यहाँ पे एक बहुत प्रोमिनेंट नंबर मैं देख रही हूँ, आइदर इट इज़ फोर और आइदर इट इज़ नाइन। हो सकता है कि फोर या नाइन आपका बर्थ डेट हो, है ना। हो सकता है कि फोर्थ या नाइन्थ मंथ में आपका बर्थ डेट हो।
या बर्थडे मंथ हो, या something about four and nine, four month से सेपरेशन में हो, नाइन मंथ से, नाइन ईयर्स या फोर ईयर्स, कुछ भी हो सकता है, या फिर वीक्स भी हो सकते हैं। आपके साथ जैसे रेजोनेट करे वैसे ही लीजिएगा। Something is related to four and nine, ठीक है। अब देखिए, this is nine of cups. इसे अगर मैं बताना चाहूँ तो इसे मैं कहती हूँ wish card, make a wish. जो भी आप विश करेंगे, जो भी आप इस समय चाहेंगे, वो यूनिवर्स आपको तुरंत मैनिफेस्ट करके देंगे। ये यूनिवर्स ही हैं जो आपसे कह रहे हैं कि अपनी विश में क्लैरिटी रखिए, अपने गोल्स में क्लैरिटी रखिए, जो चाहते हैं वो दिल खोल के विदाउट एनी डाउट मांगे और आपकी इच्छा पूरी करने के लिए वो है। Your command is my wish. Overall बहुत अच्छी रीडिंग है, बहुत प्यारी रीडिंग है। आप दोनों एक साथ टाइम स्पेंड करते, पुरानी बातें, कुछ नए नए कपड़े सिलेक्ट करना, ऑनलाइन शॉपिंग करना, ये सारी चीज़ें। ये देखिए, जैसे कि मैंने अभी बताया कि दुनिया में कुछ भी चल रहा, आपको इतना फ़र्क नहीं पड़ता, तो सेम यही कहानी है दुनिया भर में। चाहे कितने भी कॉन्फ्लिक्ट चल रहे हों बाहर, कुछ लड़ाई हो रहे हों, दंगे हो रहे हों, बाहर कितनी भी सिचुएशन ख़राब हो, लेकिन वो एक इंसान जिसका हाथ आपके हाथ में है और आपको कुछ भी नहीं चाहिए और वही सबसे ज़्यादा मैटर करते हैं आपके लिए, तो ये यही दर्शाता है। ठीक है, बहुत अच्छा टाइम स्पेंड करते हैं आप दोनों। और इनफैक्ट वो हमेशा ये सोचते हैं कि आप उनके करीब होते तो उनकी लाइफ में और कोई चीज़ उनको नहीं चाहिए थी। देखते हैं उनकी तरफ से प्यारे से लव मैसेजेस जो आपको आमतौर पे तो बताते नहीं, लेकिन आपसे छुपाते ज़रूर हैं। तो आइए हम हैं ना, इन छुपे रुस्तमों की पोल खोल देंगे। तो लव मैसेजेस देखते हैं उनकी तरफ से। Thank you, thank you, thank you. Okay, एक दो नीचे गिर, एक सेकेंड। यस, ओके, काफ़ी सारे हैं। <clears throat> You are the light in my life. भले ही यूनिवर्स में, भले ही बाहरी दुनिया में कितनी भी दिक्कत समस्या चल रही हो, लेकिन उनकी अंधेरी सी ज़िंदगी में आप उनके लिए एक रोशनी की उम्मीद लेके आते हैं, एक रोशनी की किरण लेके आते हैं। You are the light of my life. अपने व्यूज़ जो है कमेंट सेक्शन में शेयर ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपके कमेंट्स का मुझे बहुत तहे दिलों से इंतज़ार रहता है। You laugh at my jokes even when they are not funny. ये चीज़ उनकी उनकी यादें मतलब फेड नहीं हो रही है, बार बार याद आ रही है आपकी कि एक दूसरे के साथ हंसना, उनके जोक्स आप उन पे जानबूझ के हंसते थे जबकि वो फ़नी नहीं होते थे, because आप उन्हें खुश करना चाहते हैं, आप नहीं चाहते कि वो दुखी हो।
You always surprise me in nice ways. आपका छोटी छोटी बातों पे उनको सरप्राइज़ देना, उनके लिए केयर करना, उनकी पसंद की चीज़ एकदम से ला के देना, ये सारी चीज़ they still remember. You keep little memories of things we have done. आप दोनों की साथ में बिताए हुए मोमेंट्स, साथ में कोई शैतानियाँ या कोई प्यारी प्यारी मेमोरीज़ के बारे में वो सोचते हैं और आप उन्हें कैसे संजो के रखते थे और वो चीज़ें उनके पास भी है, वो आज भी याद करते हैं। हो सकता है कि फ़ोटोग्राफ्स भी आपकी देखते हैं। तो ये सारी चीज़ें ना वो मिस कर रहे हैं, तो इसलिए वो चाहते हैं कि आप उनके पास होते तो कितना अच्छा रहता। You are my other half, तो मेरी ज़िंदगी का वो अटूट हिस्सा हो जो वो चाह के भी अपने से अलग नहीं कर सकते। You make me feel adored. कुछ भी हो जाए आप हमेशा उन्हें स्पेशल फील कराते हैं, उनके लिए हमेशा आपको वो अडोरेबल लगते हैं। तो ये चीज़ वो बता रहे हैं। वाह, so cute. Nothing makes me happier than holding your hands. They are missing you, they want to touch you. अब वो ये सोच रहे हैं कि कितना, कितनी, कितना ज़्यादा वो बहुत खुश होते हैं जब उनका हाथ आपके हाथों में होता है। उनको लगता है कि अब इसके अलावा मुझे और कुछ नहीं चाहिए। You think I am good looking no matter what. आपका उनको तारीफ़ करना, स्पेशल फील कराना, सारों, सारे लाखों में एक समझना, ये चीज़ वो आज भी मिस करते हैं आपके बारे में। I like how you respect me. आप उनकी रिस्पेक्ट करते हैं नो मैटर what, तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा अडोरेबल लगती है आपके बारे में। तो ये सारी चीज़ें वो मिस कर रहे हैं। जब इंसान की लाइफ में वो इंसान नहीं रहता जो आपकी सबसे ज़्यादा वैल्यू करे और वो किसी भी रीज़न की वजह से अलग हो जाए, तो आपको बहुत ज़्यादा उसके बारे में फ़ील होता है। तो आपके बारे में भी ये सेम फील कर रहे हैं। You smell good. कोई भी आपकी एक फेवरेट फ्रेगरेंस जो वो लगा के आते हो या फिर आप लगा के आते हो, आपकी कोई बॉडी की स्मेल स्पेशल सी मेमोरी उनके दिमाग में ताज़ा कर देती है। Wow, so romantic. Holding your hands while watching a movie is just amazing. वो मैंने अभी पहले भी बताया था, अगर आप दोनों साथ में होते वो टाइम स्पेंड करना चाहते थे या तो कोई फेवरेट मूवी देखते आपका हाथ पकड़े हुए, तो ये सारी चीज़ें स्पेशल चीज़ें हैं जो वो आपके साथ करना चाहते हैं। You have <clears throat> you have magic hands that fix everything, that can fix everything. आपके हाथों में जादू है, स्पेशली उनके आपको हाथ जो है बहुत ज़्यादा सुकून देते हैं। कोई भी दिक्कत हो, कोई परेशान हो, एक बार उनके बालों में हाथ फेर दीजिए, एक बार उनको प्यार से सहला दीजिए, उनका हाथ पकड़ लीजिए, उनके लिए इतना ही काफ़ी है।
Wow, I think I am good looking, sorry you think I am good looking no matter what. तुम्हें ऐसा लगता है, मतलब आपको ऐसा लगता है कि वो गुड लुकिंग है, चाहे वो कैसे भी तैयार होके आए हो या सीधा उठ के ही आ गए हो। ये होता है गाइस सच्चा प्यार, जहाँ पे आपको ये परवाह नहीं होती है कैसे तैयार होके आए। जो जैसा है, जैसा रियल है, आप उन्हें ऐसे ही एक्सेप्ट करते हैं और वो आपको उसी वे में ब्यूटीफुल लगते हैं या हैंडसम लगते हैं। तो ये थी बहुत ही ज़्यादा प्यारी reading. Personally I am happy, I am loving it. तो माय बेबीज़, हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, अपने घरों में सुरक्षित रहिए और देखते रहिए मेरी वीडियोस। अपना फीडबैक ज़रूर दे के जाइएगा। Till then, take care and God bless you.